आस्ट्रिलिया में प्रिस्पेन में हूँ जैवीम नमवदा है और मैंने हेडिंग दिया है कि गाय भरत की माता है और आस्ट्रिलिया में देखो कोन खाता है तो यही बताने के लिए मैं आज यहां पर लाइव आया हूँ मैं दरसल आज कोई मीटिंग नहीं है इसलिए मैं अपने फॉर्मल्स में नहीं तो आये दिखाते हैं कि आस्ट्रिलिया में गाय को कोन खाता है और यहां पर एक बहुत बड़ी फ्रांचाइजी आस्ट्रिलिया में है तो मैं ज्यादा बात न करते हुए आपको दिखाना चाह कि यह एक फ्रांचाइज ही है जो अच्छे बीफ पॉर्क चिकन लैंब और यह सारा मिलता है इसका नाम है ब्रामन पाइस तो जो भारत में ब्रामन उद्रेक कर रहे हैं कि गाय हमारी माता है गाय को मारना नहीं चाहिए गाय को खाना नहीं चाहिए यहां पर वही ब्रामन उसी गाय को काट कर यहां का पेमस ब्रैंड है ब्रामन पाइस और यह सिरिफ एक छोटा सा आउटलेट है यह मेन दुकार नहीं है हम रास्ते से जा रहे थे तब यह हमारे सर जी ने सत्रिंदर टिनुजी ने मुझे बताया कि यहां पर तो ब्रामनों के बीफ के दुकार है यह क्या वाकई में आस्ट्रिलिया में ब्रामन यहां पर गाय काट कर खाता है आईए जानते हैं सर है यहां के आस्ट्रिलिया ब्रिस्बेन में रहते है और सत्रिंदर टिनुजी इनका नाम है मैं उनसे पूच रा चाहता हूं किया ये सही में ये जो ब्राह्मन पाईज लिखा है क्या सही में यहां पर गाय का मीट मिलता है जाबिन साथियों को मेरी तरफ से अमभुदा जाबिन यह जो ब्रामन पाईज है यह वेरी फेमस जैसे आपने लिखा ही आपने देखा होगा वाहं पे लिखा है ब्रामन शीरियूसली गुड़ पाईज है इसमें जो फोटो बनिये भो भी बुलकी है इनकी एक स्टेक पाय होती है जो जो इतनी फेमस है एक इनकी करी पाई है वो सारी बीफ की है तो मेरे पास एक फ्रेंड है यहां पे वाजी है उन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने कहां की बड़ाद ऑपन पास वीच, जैं भीक में भीक तरेक पेस में हैं वैंअ करें के त कि आहां पर नहीं फाय कि यहां पेस अच्छी के बहुत तोकोथा अच्छी भीक मिल थे सकते हैं अधर को तो जब हमने, मैंने का ब्रह्मन पाइज, इट वस शौकिंग फ़ मी, तो जब जा के देखा, तो वहां पे प्रुमा का आउटलेट है, और उसमें स्टोर है, ब्रह्मन पाइज का ट्रुक भी था, तो मैंने उनसे भी बात की, तो कहते हैं, हम भीफ क्या है यह सारे सप्लाइ क देखो, इनका लोगो भी है, गाय का सर काटके इन्होंने यहां पर बनाया है, तो यह एक बज़े के बाद यह बंद हो जाता है, तो यह इस तरह से ब्रह्मन पाइज, यहां पर मिलती है, तो भारत के जो लोग गाय को माता बना रहे है, और मुसलमानों को पीठने का काम कर उनको मैं ये बताना चाहता हूँ कि यहां के ब्राहमन क्या भारत के गाय को माता नहीं मांते तो यह सब मैं आप लोगों को दिखाने के लिए लाईव आया था और यह सारा ब्राहमन 25 का एक बहुत बड़ा फ्रंचाइजी यहां पर चलता है जो ब्रामन गाय को माता बताने का काम कर रहा है वो ही ब्रामन यहाँ पर भारत के बाहर बीफ को एक्सपोर्ट करके उनकी यहाँ पर फ्रंचाइजी चलती है यह फ्रंचाइजी यहाँ पर चला कर गाय से उत्पन करने का काम यहाँ पर कर रहा है तो यह केटरिंग भी करते हैं सब तो जि किसी को घर पे अपने करवाना हो तो वो भी करेंगे अपके फंक्शन है तो इसमें तो यही कहना हो गए जो इंडिया में गाय वो माता है तो यह सोतेली माता है तो बात तो जी होई न सब देखो अब है तो मुझे रविश कुमार जी किये कि आप बात याद आ रही है रविश कुमार जी कहते हैं कि गाय जो है पूरे दुनिया में किसी भी कंट्री में दूद धेने का काम करती है। वो मिट देने का काम करती है, लेकिन भारत की जो गाये वो बोड देने का काम करती है और इसलिए भारत के गाये को माता बना कर उसके नाम पर मोधी जी आज प्रतारमंत्री बन गए हम इच्छा हो मिनिस्टर बन गए और इसलिए हम लोगों को सोचना चाहिए कि सही मैं किया किसी पशु को माता बनाकर जो लोग गाय को माता समस्थ हैं तो मैं उनको कहना चाहूंगा कि भारत के सिगनल्स पर अलग अलग सिगनल्स पर आपकी मातां में पूलती हैं उनको ज़रा कपड़े बना कर घर लेकर जाओँ, ऐसी खुले में आपकी मा को अगर आप बाजार में लेकर जाओगे तो आप ही लोगों को कालिया देंगे, तो अपनी मा को जो बहारत में बिना कपड़े के खुम रही है, तो उनको थोड़ा कपड़ा बढ़ा पैनाओ, और यहां पर ब्रहारत के भार आप ही लोगों, आप ही लोगों के ये जो ब्रहामन पाईज है, ब्रहामन उसी माता को काट रहा है, तो ये दोगली निती, पूरे विश्व में आप लोग क्यों इस्तमाल कर रहे हो, तो ये आज में एक जानकरी देने के लिए आपके आए था, कि जो ब्राह्मन भारत में गाय को माता बरता है वो ही ब्राह्मन आस्ट्रेलिया में उसको खाता है तो यही आज का मेरा एक विशे था कि गाय भारत में माता है और वो ही गाय ब्राह्मन यहां पर खाता है जैभी नमो बुता है